हेलो फ्रेंड्स, आज मैं करने वाली हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग, ठीक है। करंट एनर्जी क्या चल रही है रिलेशनशिप्स की, हो सकता है ये कुछ लोगों से रेजोनेट करे और हो सकता है ये कुछ लोगों से रेजोनेट ना भी करे, ठीक है, क्योंकि एक जनरल प्रेडिक्शन है, collective energy है, तो हम सब लोगों की collective energy चेक करने वाले हैं। यहाँ मैंने ऊपर ली है एक पर्सन की एनर्जी और नीचे हम ले रहे हैं सेकंड पर्सन की, सेकंड पार्टनर की एनर्जी और फाइनल आउटकम, फ्यूचर आउटकम, ठीक है। तो ये आप भी हो सकते हैं और आपके पार्टनर की एनर्जी भी हो सकती है। एस ऑफ रॉड्स, न्यू शुरुआत, न्यू बिगनिंग, एक नया पैशन, नई उमंग, करेज से भरा हुआ एनर्जी, एक नई शुरुआत करना चाहता है ये पर्सन, ठीक है। मजिशियन कुछ मैनिफेस्ट कर रहा है। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स, लेकिन कुछ चीज़ें, कुछ ख्याल, कुछ ऐसी थॉट्स हैं जो इस इंसान को स्टिल हॉन्ट कर रहा है, ठीक है। एक स्ट्रेस वाली एनर्जी यहाँ पे है, लेकिन ये इंसान जो है मैनिफेस्ट कर रहा है कि यहाँ पे एक नई शुरुआत हो जाए। जो भी इस इंसान का पैशन है उस पैशन को लेकर ये एक नई शुरुआत करना चाहता है। चलिए देख लेते हैं दूसरे पार्टनर की क्या एनर्जी है। टेन ऑफ वॉन्ड्स, देखिए बर्डन तो यहाँ दोनों ही फील कर रहे हैं। एक इंसान सोच सोच के टेंशन ले रहा है तो दूसरा इंसान को लग रहा है कि मुझसे ये जो चीज़ें हैं, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, मैं उठा उठा के थक चुका हूँ, ठीक है। तो एक बोझ फील हो रहा है अपने शोल्डर पे इस इंसान को। एट ऑफ कप्स, जहाँ पे ये इंसान है वहाँ पे उसको इमोशनल सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही, इसलिए ये इंसान स्टेप आउट करना चाहता है उस पुरानी चीज़ों से या सिचुएशन से, उससे निकलना चाहता है। Three of pentacle, three of pentacle जो है वो यहाँ पे शो कर रहा है कि ये इंसान फिर से नए सिरे से कुछ बिल्डअप करना चाहता है, बनाना चाहता है, ठीक है। तो इस तरीके की दोनों ही पार्टनर्स की एनर्जी है। फ्यूचर आउटकम देखी जाए तो यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल आया है और वो भी पेंटिकल मीन्स यहाँ पे एक स्टेबल न्यू बिगिनिंग होने के पूरे आसार हैं इस कनेक्शन में। तो ये छोटी सी प्रिडिक्शन थी, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.